Hello everyone, welcome back to my channel. दोस्तों, जैसा कि आप सभी को मालूम है कि निष्ठा प्रशिक्षण कार्यक्रम गतिमान है और अब तक आपके सामने बारह मॉड्यूल आ चुके हैं, तेरहवां मॉड्यूल आने आने ही वाला है। लेकिन दोस्तों, जैसे जैसे समय निकलता जा रहा है, आप पीछे की बातों को जो है भूलते जा रहे हैं। तो इसी क्रम में आपको पीछे की बातों को याद कराने के लिए मैं लेकर आया हूँ आपके सामने कोर्स सात, आठ और नौ की डिजिटल डायरी पीडीएफ के साथ। आप इस डायरी का अध्ययन कर लीजिए, इसमें आपका पूरा का पूरा कोर्स जो है सात, आठ, नौ रिवीजन हो जाएगा और आने वाली परीक्षा के लिए आपका बहुत ही उपयोगी सिद्ध होगा। अगर दोस्तों मेरी वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। तो आइए दोस्तों, हम शुरू करते हैं कोर्स सात, आठ, नौ की डिजिटल डायरी। हाँ तो दोस्तों, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, एक आकर्षक और कलरफुल कोर्स सात आठ की डिजिटल डायरी आपके सामने प्रस्तुत है। दोस्तों, बताना चाहूँगा कि इसका जो पीडीएफ का लिंक है उसको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूँगा। आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जा कर के लिंक को टच करके आप इसका पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिएगा। लेकिन पीडीएफ पासवर्ड प्रोटेक्टेड है और उस पासवर्ड को मैं इस वीडियो के दौरान ही बताने वाला हूँ, इसलिए आप वीडियो पर बने रहें और इसे आप देखते रहें। तो देखिए दोस्तों, निष्ठा प्रशिक्षण कार्यक्रम कोर्स सात है, विद्यालय आधारित आकलन डिजिटल डायरी में सबसे पहले आपको कोर्स सात देखने को मिलेगा, जिसमें मैंने लिखा है अधिगम के उद्देश्य। फिर उसके बाद आता है पृष्ठभूमि, आपको दिखाई पड़ेगा यहाँ पर। फिर आगे आप जैसे बढ़ेंगे आपको विद्यालय आधारित आकलन एसबीए क्या है ये आपको पता चलेगा और आप इसमें देख सकते हैं। फिर विद्यालय आधारित आकलन की मुख्य विशेषताएं क्या-क्या हैं वो मैंने यहाँ पर पॉइंट वाइज लिख रखा है। आकलन क्या, क्यों और कैसे, ठीक है, ये आप पढ़ सकते हैं, यहाँ पर देख सकते हैं। सीखने के प्रतिफल, आकलन के मानदंड क्या हैं, आकलन का उद्देश्य, सीखने के लिए आकलन क्या होता है, ठीक है। अधिगम ही आकलन है, अर्थात इसमें मैंने आपको बताया है कि जो तीन प्रकार के आकलन होते हैं उनमें अंतर क्या है और क्या होते हैं। सीखने का आकलन क्या होता है, विद्यालय आधारित आकलन हेतु आकलन कार्य नीतियाँ कौन-कौन सी हैं। फिर आपको मिलेगा वैयक्तिक अधिगम का आकलन, समूह अधिगम का आकलन। उसके बाद सबसे बड़ा चीज़ आपको यहाँ पर मिलेगा रूब्रिक क्या है, ठीक है। रूब्रिक के बारे में मैंने अलग से भी जो है वीडियो बना रखा है कि रूब्रिक क्या है और उसे सरल शब्दों में समझा रखा है दोस्तों, आप मेरे चैनल पर जाकर के देख सकते हैं। फिर रूब्रिक में चार मापदंड होते हैं, सौंपे गए कार्य का विवरण, मापन स्तर, आयाम और आयाम मानदंड। फिर साथी समूह द्वारा आकलन, यानी आकलन कितने प्रकार के होते हैं वो सारी चीज़ें यहाँ दी हुई हैं। साथी समूह द्वारा आकलन के उद्देश्य क्या हैं, साथी समूह द्वारा आकलन के लिए रूब्रिक, यहाँ पर मैंने एक रूब्रिक का एग्जाम्पल भी यहाँ पर दे रखा है, ठीक है। आप इसे डायरी में देख सकते हैं और इसे आप जो है पढ़ सकते हैं और इससे अपने लिए कुछ न कुछ प्रश्न निकाल सकते हैं। स्व आकलन क्या होता है, फिर विवरणिका क्या होती है, रिकॉर्डिंग तथा रिपोर्टिंग करना ये क्या होता है, इसके बारे में भी यहाँ पर मैंने पॉइंट वाइज लिख रखा है। फिर कोर्स सात में जो प्रश्नोत्तरी है उस प्रश्नोत्तरी को यहाँ पर हमने जो है सरल छोटे जो है लघु यहाँ पर उत्तर के रूप में यहाँ पर हमने दे रखा है, ठीक है। प्रश्न तो नहीं है लेकिन यहाँ पर छोटे-छोटे सेंटेंसेस के रूप में है। तो इस तरह से आपका कोर्स सात फिनिश होता है। फिर आ जाता है डिजिटल डायरी कोर्स आठ, पर्यावरण अध्ययन का शिक्षण शास्त्र। ये क्या है? यह मॉड्यूल निम्नलिखित बिंदुओं पर बिंदुओं पर चर्चा करता है। फिर आता है अधिगम के उद्देश्य क्या है, है ना। पाठचर्या में पर्यावरणीय अध्ययन क्या होता है, ईवीएस में पाठचर्या की अपेक्षाएँ और सीखने के प्रतिफल क्या हैं, पाठचर्या की अपेक्षाएँ क्या-क्या हैं, ईवीएस में सीखने के प्रतिफल क्या हैं, ईवीएस के शिक्षण अधिगम के लिए संसाधन और रणनीतियाँ क्या हैं, परियोजनाएँ क्या होती हैं, ये आपको देखने को मिलेगा। फिर यहाँ पर चर्चा पॉइंट में भी कुछ पॉइंट हमने जोड़े हैं, प्रयोग और अन्वेषण, ठीक है, सर्वेक्षण और साक्षात्कार है, अनुभव साझा करना। फिर आपको दिखेगा यहाँ पर भूमिका निर्वहन, भूमिका निर्वहन क्या होता है, क्षेत्र भ्रमण क्या है, क्षेत्र भ्रमण से क्या फायदे हैं, अधिगम संसाधन क्या है पर्यावरण अध्ययन के, जल विषय का दायरा और शैक्षणिक आयाम आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पर पानी, पानी के स्रोत, पानी के गुण, पानी तक पहुँच और आसमान वितरण, पानी का सांस्कृतिक महत्व, पानी की उपलब्धता, अपव्यय संरक्षण, ये देखने को मिलेगा। फिर आएगा आपके सामने योजना और अधिगम अनुभव बनाना, जल वैज्ञानिक सिद्धांत और प्रक्रियाएं, जल सांस्कृतिक पहलू, ठीक है, जल संरक्षण एक पर्यावरण की चिंता। उसके बाद आ जाता है प्रश्नोत्तरी कोर्स आठ की जो है, यहाँ पर मैंने छोटे-छोटे सेंटेंसेस के रूप में जो प्रश्न पूछे गए थे उनको यहाँ पर मैंने छोटे-छोटे सेंटेंसेस के रूप में दसों प्रश्नों को यहाँ पर शामिल कर रखा है। तो इस तरह से कोर्स आठ आपका फिनिश हो जाएगा। आता है फिर उसके बाद दोस्तों निष्ठा प्रशिक्षण कार्यक्रम कोर्स नौ गणित का शिक्षण शास्त्र डिजिटल डायरी कोर्स नौ में आ जाइए। दोस्तों यहाँ पर मैं आपको पीडीएफ का पासवर्ड बता देना चाहता हूँ। पीडीएफ का पासवर्ड है KINSMAN, जो मेरे चैनल का नाम है KINSMAN. कैपिटल लेटर में सभी लिखना है दोस्तों, K I N S M A N, K I N S M A N capital letter में लिखिएगा तो आपका पीडीएफ खुल जाएगा, ठीक है। फिर कोर्स नाइन गणित का शिक्षण शास्त्र का डिजिटल डायरी देखिए, यहाँ भी अधिगम के उद्देश्य क्या हैं, गणित की प्रकृति को समझना, स्कूली गणित शिक्षा की कुछ समस्याएँ वो मैंने यहाँ शामिल किया है राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 के अनुसार। फिर गणित की प्रकृति को जो है इस चार्ट के माध्यम से दिखाया है, आप देख सकते हैं कि इसकी अपने स्वयं की भाषा है। उदाहरण के लिए गणितीय अवधारणाओं के पद, प्रतीक, सूत्र और सिद्धांत। इसका ज्ञान पूरे ब्रह्मांड में हर जगह और हर समय एक जैसा रहता है। इसमें आगमनात्मक और निगमनात्मक तर्क शामिल हैं और सार्वभौमिक रूप से किसी भी प्रस्ताव को सामान्य किया जा सकता है। यह एक सटीक विज्ञान है। इसका ज्ञान हमेशा स्पष्ट, तार्किक और व्यवस्थित होता है और इसे आसानी से समझा जा सकता है। इसमें अमूर्त अवधारणाओं का मूर्त रूप में रूपांतरण शामिल है। इसके ज्ञान को विज्ञान और इसकी विभिन्न शाखाओं के अध्ययन में लागू किया जाता है। फिर आता है प्रारंभिक स्तर पर गणित है।
स्कूली गणित का दर्शन, इसके अंदर जो मेन पॉइंट्स है वो मैंने दिया है राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा के अनुसार। अनुभव के बारे में भी लिखा है यहाँ पर, जैसे आपको मालूम है कि ई एल पी एस गणित के अध्ययन में ई एल पी एस लागू होता है, ठीक है। E for experience, L for language, P for, P for picture, S for symbol, तो ये भी यहाँ पर है। अनुभव, भाषा, चित्रात्मक प्रस्तुति, ये भी आपको देखने की मिलेगी। गणित के साथ भाषा और पर्यावरण अध्ययन का समेकन कैसे करें, उच्च प्राथमिक स्तर पर गणित का क्षेत्र कहाँ तक है, और गणित के लिए शैक्षणिक प्रक्रियाएं क्या-क्या हैं, जैसे भागीदारी, जुड़ाव, अवलोकन, परिकल्पना, गणना और उनका सत्यापन, समस्या खड़ी करना, दृश्य बनाना और दर्शन, संबंध बनाना, व्यवस्थित तर्क पद्धति और गणितीय संचार। फिर है प्राथमिक स्तर पर गणित में आकलन। प्राथमिक स्तर पर गणित में आकलन निम्न बिंदुओं पर किया जाना चाहिए, वो तीनों यहाँ बिंदु लिख रखे हैं। फिर किसका आकलन किया जाना चाहिए ये भी आप देख पा रहे हैं यहाँ पर, इस जो है डायग्राम के माध्यम से मैंने यहाँ पर दिखा रखा है। फिर आखिरी में आता है प्रश्नोत्तरी, अर्थात कोर्स नौ में जो प्रश्न पूछे गए थे उन दसों प्रश्नों को यहाँ पर देखिए आकर्षक तरीके से मैंने यहाँ पर दिखा रखा है, ठीक है। और छोटे-छोटे सेंटेंसेस के रूप में मैंने प्रश्नों को शामिल किया है। तो इस तरह से दोस्तों ये सात आठ नौ तीनों कोर्सेज की कलरफुल डायरी आपके सामने मैंने प्रस्तुत कर दिया है। आशा करता हूँ कि मेरी डायरी आपको पसंद आई होगी। आप इससे जो है इसका पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिए, अपने लिए रख सकते हैं। और पीडीएफ का पासवर्ड एक बार फिर से बता देना चाहता हूं कि पीडीएफ का पासवर्ड है KINSMAN, अर्थात K I N S M A N। जब यह डालेंगे तो आपका जो है ये पीडीएफ खुल जाएगा। तो आशा करता हूं दोस्तों वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए और इसे दूसरे मित्रों को शेयर भी कीजिए। मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। नमस्कार।